जय हिंद, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। तो आज का इस वीडियो में हम देखेंगे biology के कुछ इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन और उसके साथ में आप ऑनलाइन mock test भी दीजिए, जो कि ऑनलाइन हमने आपके लिए बनाया है, जिसमें तीस क्वेश्चन होंगे, जिसमें biology के दस, chemistry और physics के भी दस क्वेश्चन हैं। तो इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए, आप ये इसकी लिंक आगे मैं आपको वीडियो में बताऊंगा और आप कमेंट करके भी हमसे लिंक आप हमें कमेंट करिए, हम आपको लिंक ज़रूर प्रोवाइड करवाएंगे। तो कमेंट में हमें आप ज़रूर बताइए अगर आपको ये टेस्ट देना है। इससे पहले हम आज के इस वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट biology सेक्शन के इम्पॉर्टेंट प्रश्न देखते हैं। उम्मीद है आपको ज़रूर पसंद आएंगे और ये प्रश्न बहुत ही अच्छे हैं, आपको इन्हें जानना बहुत ज़रूरी है। उम्मीद है आपका टाइम बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होगा और आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। थायमीन विटामिन है, यानी कि जो थायमीन होता है उसे विटामिन कहते हैं। अगर पूछा जाए थायमीन क्या है तो थायमीन एक विटामिन है। तो थायमीन क्या है? विटामिन है। विटामिन के बारे में अक्सर एग्जाम में बहुत सारे प्रश्न पूछे जाते हैं। बासा में घुलनशील, वसा में घुलनशील विटामिन और जल में घुलनशील विटामिन, तो इन्हें भी आप अच्छे से याद रखिए। तो जो जल में घुलनशील विटामिन होते हैं और बासा में घुलनशील विटामिन होते हैं तो वो अलग-अलग होते हैं। और विटामिन सी किस में पाया जाता है, जैसे आंवला है और खट्टे फलों में विटामिन सी पाया जाता है। गाजर एक अच्छा स्रोत है विटामिन ए का। ये सारे प्रश्न परीक्षा में अक्सर एक ना एक प्रश्न विटामिन से रिलेटेड जरूर होता है, तो ये भी इम्पोर्टेंट है। थायमीन एक विटामिन है। तो भोजन का अनिवार्य अवयव कार्बोहाइड्रेट है, यानी कि जो भोजन का जो अनिवार्य अवयव होता है वो कार्बोहाइड्रेट होता है, क्योंकि इससे ना हमारे शरीर को एनर्जी मिलती है। जैसे हम रोटी खाते हैं उसमें कार्बो कार्बोहाइड्रेट होता है। तो बहुत सारे जो कार्ब कार्बोहाइड्रेट है उसकी ज़रूरत शरीर को बहुत पड़ती है और ये एक अनिवार्य अवयव है, इसके बिना हमें एनर्जी प्राप्त नहीं होगी। प्रोटीन है, विटामिन्स है, इन सभी के साथ कार्बोहाइड्रेट बहुत ज़रूरी होता है शरीर के लिए। अगला फैक्ट है, फ्लोरीन की कमी से दंत क्षय होता है, यानी कि जो दांत गिरने लगते हैं आदमी के, तो किसकी वजह से होता है? तो फ्लोरीन होता है, जो फ्लोरीन फ्लोरीन की वजह से दांत क्षय यानी कि दांत गिरना प्रारंभ हो जाते हैं। इम्पॉर्टेंट है, लोहा की कमी से एनीमिया रोग हो जाता है। जो फैक्ट है इम्पॉर्टेंट है, जो लोहा की कमी से एनीमिया रोग हो जाता है, यानी कि जो हीमोग्लोबिन होता है उसमें लोहा होता है और इसकी कमी से जो होता है, जो जो हीमोग्लोबिन है वो क्या है, तो हीमोग्लोबिन के कारण ही रक्त लाल होता है और हीमोग्लोबिन में सबसे ज़्यादा लोहा पाया जाता है। लोहा एक तत्व है जो कि अधिक मात्रा सबसे अधिक मात्रा में हीमोग्लोबिन में पाया जाता है। और अगर इसकी कमी हो जाए तो रोगी को एनीमिया हो जाता है, यानी कि ऐसा रोग जिसमें खून की कमी हो जाती है। एनीमिया को खून की कमी कहा जाता है, ऐसा रोग हो जाता है जिसमें व्यक्ति को खून की कमी हो जाती है। अगला फैक्ट है, मसूड़ों से रक्त स्राव को एस्कॉर्बिक अम्ल रोकता है। जो एस्कॉर्बिक अम्ल होता है वो रक्त स्राव को रोकता है। जो मसूड़ों में रक्त स्राव की समस्या हो जाती है उसको कौन रोकता है? उसे ठीक करने के लिए एक एस्कॉर्बिक अम्ल होता है, यानी कि एस्कॉर्बिक एसिड, वही इस मसूड़ों के रक्तस्राव को रोकता है। तो लार स्टार्च के पचने से पचने में मदद करता है। जो लार होती है, हमारी लार होती है, वो स्टार्च होता है और ये जो फाइबर है इसको भी पचने में मदद करता है। जो फाइबर होता है तो उसे भी पचाने में मदद करता है जो लार होता है। लार में जो एंजाइम पाए जाते हैं वो स्टार्च को पचाने में मदद करते हैं। अगला फैक्ट है, गाजर की जड़ तथा आलू का तना हम खाने के काम में लेते हैं। यानी कि अगर ये सारे प्रश्न बहुत पूछे जाते हैं कि हम गाजर के किस भाग को यूज करते हैं या मूली के किस भाग को यूज करते हैं, तो गाजर की जड़ का हम यूज करते हैं और आलू के तने का हम यूज करते हैं। तो खाने में हम इन चीज़ों का प्रयोग करते हैं, लेकिन इनकी ये प्रश्न अक्सर पूछे जाते हैं कि हम किस चीज़ का प्रयोग कर रहे हैं, यानी कि पूछ लिया जाएगा कि गाजर दिया रहेगा, ऑप्शन में पूछा जाएगा कि गाजर का हम किस भाग का यूज करते हैं, तो आपको ध्यान रखना है गाजर की हम जड़ का यूज करते हैं और आलू का जो तना होता है हम उसका प्रयोग करते हैं। बजरी रेत में उगने वाले पौधों को सैमोफाइट्स कहा जाता है। जैसे बजरी व रेत में अपने आप कुछ पौधे उगाते हैं, उनको क्या कहते हैं, ये एग्जाम में प्रश्न इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो बजरी व रेत में उगने वाले जो पौधे होते हैं उनको हम सैमोफाइट्स के नाम से जानते हैं। इंपॉर्टेंट है, याद रखिए, सैमोफाइट्स के नाम से हम जानते हैं। आभासी, ये आभासी गलत लिखा हुआ है, आभासी फल सेब को कहते हैं। आभासी फल किसे कहते हैं? सेब को। तो सेब एक उदाहरण है आभासी फल का। तो आभासी फल होता क्या है ये जानना हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आभासी फल क्या होता है तो ये हम जान लेते हैं। तो आभासी फल की अगर बात करें तो आभासी फल का एक प्रमुख उदाहरण सेब है और आभासी फल ही कूट फल भी होते हैं। तो सेब को कूट फल भी कहा जाता है, यानी कि आभासी फल, असत्य फल या कूट फल, ये तीनों एक ही बात है। इन्हें सब असत्य फल यानी कि फॉल्स फ्रूट कहा जाता है। अगर फल की फल का निर्माण कैसे होता है या फल का, फल को क्या कहते हैं, तो फल को हम परिपक्व अंडाशय कहा जाता है। वहीं बात कर लें कि आभासी फल और सत्य फल यानी कि ट्रू फ्रूट्स में अंतर क्या है, तो सभी पादपों में फल का निर्माण अंडाशय से होता है, यानी कि जितने भी फल होते हैं ज़्यादातर जो फल होते हैं उनका निर्माण अंडाशय से ही होता है, यानी कि जो फल होता है वो एक परिपक्व अंडाशय होता है, पादपों का एक परिपक्व अंडाशय होता है, उसी को हम फल कहते हैं। तो ऐसे फलों को हम सत्य फल कहते हैं, यानी कि ट्रू फ्रूट्स कहते हैं। जो अंडाशय से जिनका निर्माण होता है उन्हें हम ट्रू फ्रूट्स कहते हैं। जैसे आम हो गया, अंगूर हो गया, ये सब ट्रू फ्रूट्स हैं। लेकिन वहीं पर क्या होता है, कुछ पादपों में अंडाशय के अलावा पुष्प के अन्य हिस्सों से भी कुछ फल विकसित होते हैं। इनको हम आभासी फल या फाल्स फ्रूट के नाम से जानते हैं और कूट फल भी इनको हम कहते हैं। तो इनके उदाहरण की बात करें तो काजू, सेब, नाशपाती, लौकी आदि इनके प्रमुख उदाहरण हैं जो कि आभासी फल की श्रेणी में आते हैं। तो क्यों आते हैं? क्योंकि ये अंडाशय के अलावा पुष्प के किसी अन्य हिस्से यानी कि दलपुंज, बहापुंज आदि से उत्पन्न हो जाते हैं, आदि से इनका निर्माण होता है। इसी कारण इनको आभासी फल या कूट फल या असत्य फ्रूट यानी कि फ्रूट्स, फाल्स फ्रूट के नाम से जानते हैं। तो उम्मीद है आपको पता चल गया होगा अब कि आप कंफ्यूज नहीं हो गए आभासी फल, कूट फल में। या ट्रू फ्रूट्स की बात करें, अगर पूछा जाए सत्य फल क्या है या उदाहरण दिया जाए कि आम के, आम कैसा फल है, तो आम एक सत्य फल है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक ज़रूर करें और आपको अगर mock test देना है तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं, हम आपको जल्दी से लिंक प्रोवाइड कराएंगे जिससे आप एक mock test अपना प्रैक्टिस कर सकते हैं ताकि आपका जो पेपर होना है बी फार्मेसी का वो अच्छे से हो जाए। चलिए आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। Thank you.